शरद पूर्णिमा, जिसे कोजागिरी पूर्णिमा या अश्विन पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है, शरद ऋतु में मनाए जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण हिंदू त्योहारों में से एक है। ये हिंदू महीने अश्विन में पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, जो मानसून के अंत और फसल के मौसम की शुरुआत का प्रतीक है। 16 अक्टूबर को शरद पूर्णिमा है। इसी दिन माता लक्ष्मी धरती पर भ्रमण करने आती हैं और जो व्यक्ति माता लक्ष्मी और विष्णु की पूजा करते हुए मिल जाता है, उस पर माता लक्ष्मी खूब कृपा बरसाते हैं। इसी दिन चंद्रमा रात्रि में सोलह कलाओं से पूर्ण होकर अपनी किरणों से अमृत बरसाता है, जो पूर्णता और समृद्धि का प्रतीक है। आपको उस रात्रि में खीर बनाकर खुले आकाश में पूरी रात्रि के लिए रख देना है, जिससे वो खीर अमृत के समान हो जाए और सुबह प्रसाद में खीर खाने से आपके शरीर की सारी बीमारियां खत्म हो जाएंगी। ये रात्रि कृष्ण और गोपियों की दिव्य लीला से भी जुड़ी है, जो प्रेम और भक्ति का प्रतीक है, जिसे पारंपरिक कला रूपों में स्पष्ट रूप से दर्शाया गया है। परंपरा के अनुसार शरद पूर्णिमा पर जागना शुभ माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि देवी लक्ष्मी उन घरों में आती हैं जहां लोग जागते हैं और उन्हें धन और समृद्धि का आशीर्वाद देती हैं। परिवार अक्सर रात को जश्न मनाने के लिए भक्ति गीत, कहानी सुनाने और सामुदायिक प्रार्थनाओं के लिए इकट्ठा होते हैं। खीर खाने का शुभ मुहूर्त सत्रह तारीख को सुबह पाँच बज के उनचास मिनट बजे से सात बज के पाँच मिनट बजे तक रहेगा। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल हिंदू रिचुअल्स को सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय दोस्तों।